अस्सलाम वालेकुम grade 4, my name is Sadaf and I am your computer teacher. Students, हम लोग पढ़ रहे थे अपना यूनिट नंबर 4 जिसका नाम क्या है, एम एस windows 7। तो स्टूडेंट्स, इस यूनिट में हम लोग एक्सप्लोर कर रहे हैं एम एस windows 7 के कुछ इंटरेस्टिंग फीचर्स। तो चलिए देखते हैं कि आज हम कौन से फीचर्स को एक्सप्लोर करने वाले हैं। चलिए लेक्चर की तरफ। जी स्टूडेंट्स, तो इस यूनिट में हम लोग एक्सप्लोर कर रहे हैं windows 7 के फीचर्स को। तो स्टूडेंट्स, लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था कि हम लोग किस तरह से किसी एक file को select करके उसे कॉपी कर सकते हैं, कट कर सकते हैं और डिफरेंट लोकेशन पर पेस्ट कर सकते हैं। तो अगर स्टूडेंट्स हम लोगों ने एक से ज़्यादा फाइल्स को एक बार select करना हो तो वो हम कैसे करेंगे? जी, वो हम पढ़ेंगे आज के लेक्चर में कि हम किस तरह से वेरियस फाइल्स को एक ही टाइम में select कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, अपनी स्क्रीन पर देखिए, मेरे पास ऑलरेडी एक folder खुला हुआ है जिसमें डिफरेंट फाइल्स हैं और मैं इनमें से एक से ज़्यादा फाइल्स को एक साथ select करना चाहती हूँ। तो चलिए देखें किस तरह से करेंगे। जी स्टूडेंट्स, तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि हम जिन फाइल्स को select करना चाहते हैं वो एडजेसेंट हैं या फिर नॉन एडजेसेंट हैं। एडजेसेंट का मतलब पता है ना सबको, ऐसी फाइल्स जो कि एक के बाद दूसरी और दूसरी के बाद तीसरी, इस सीक्वेंस में आपके folder में प्रेजेंट होंगी स्टूडेंट्स, तो उनको हम कहेंगे एडजेसेंट फाइल्स। तो अगर आप लोग एडजेसेंट फाइल्स को select करना चाहते हैं तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग select करेंगे अपनी पहली file को, ठीक है, और उसके बाद जहां तक आप लोग select करना चाह रहे हैं अपनी फाइल्स को, लास्ट वाली file को select करेंगे, लेकिन उसके साथ हम लोगों ने क्या करना है, शिफ्ट का बटन प्रेस करना है, ठीक है। तो पहली file को select करके उसके बाद हम लोग शिफ्ट का बटन प्रेस करेंगे और उसे होल्ड किए रखेंगे जब तक कि आप लोग लास्ट वाली file को select नहीं करते। तो उससे क्या होगा कि इन दो फाइल्स के दरमियान में जितनी भी फाइल्स आ रही होंगी स्टूडेंट्स, वो सारी की सारी हो जाएंगी select. तो चलिए करके देखें। जी स्टूडेंट्स, मैंने select की है पहली file जी, और फिर मैंने शिफ्ट की को होल्ड करके रखा है और मैंने लास्ट file को select कर लिया है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग देख सकते हैं कि आपकी सारी की सारी फाइल्स हो चुकी हैं select, ठीक है। तो अब आप लोग इन्हें कॉपी भी कर सकते हैं, कट भी कर सकते हैं। किस तरह करेंगे जी, वही वाला पुराना तरीका, राइट क्लिक करके और फिर कौन सा ऑप्शन select करेंगे, कट या फिर कॉपी का, जो भी आप लोग करना चाह रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, अब हमने देखना है कि हम नॉन एडजेसेंट फाइल्स को किस तरह से एक टाइम में select कर सकते हैं। तो चलिए देखिए स्टूडेंट्स। हाँ, अब एक और बात है, आप लोगों ने अगर फाइल्स को select कर लिया है तो हम उन्हें डी select भी कर सकते हैं। वो किस तरह से करेंगे स्टूडेंट्स, आप अपनी विंडो पर कहीं पर भी जाकर एक बार लेफ्ट क्लिक करेंगे तो आप लोगों की फाइल्स क्या हो जाएंगी, डी select हो जाएंगी, ठीक है। तो चलिए स्टूडेंट्स, हम दोबारा से select करने की कोशिश करते हैं। इस बार हम करने वाले हैं नॉन एडजेसेंट फाइल्स। तो चलिए देखते हैं।
जी स्टूडेंट्स, नॉन एडजेसेंट फाइल्स को select करने के लिए क्या करना पड़ता है? सबसे पहले जिन फाइल्स को हम select करना चाह रहे हैं उनमें से हम अपनी फर्स्ट file को पहले क्लिक करते हैं। जी स्टूडेंट्स, इसे क्लिक करने के बाद अब मैं प्रेस करूंगी कंट्रोल का बटन और उसे होल्ड किए रखूंगी जब तक कि मैं बाकी की फाइल्स जो भी मैं select करना चाहती हूँ वो नहीं कर लेती हूँ। ठीक है, तो कंट्रोल का बटन हम लोग होल्ड किए रखेंगे। जी, कंट्रोल की को मैंने प्रेस किया हुआ है स्टूडेंट्स, और अब मैं बाकी की फाइल्स भी select कर रही हूँ। आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं कि फाइल्स select होती जा रही हैं। तो स्टूडेंट्स, अब इन सिलेक्टेड फाइल्स को आप लोग कट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं और इवन कि आप लोग डिलीट भी कर सकते हैं। जो भी आप लोग इनके ऊपर एक्शन परफॉर्म करना चाहें अब आप लोग कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, ये दो डिफरेंट मेथड्स थे हमारी फाइल्स को एक साथ select करने के। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा। चलिए देखें कि अब हम आगे क्या देखने वाले हैं। जी स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टॉपिक देखें, how to change background of your desktop. तो स्टूडेंट्स, अब हम क्या करने वाले हैं, हम अपने desktop का background चेंज करने वाले हैं। background क्या होता है स्टूडेंट्स? जी, ये जो आइकॉन्स के पीछे आप लोगों को एक बड़ी सी पिक्चर नजर आ रही है स्टूडेंट्स, ये होता है wallpaper. ठीक है, और wallpaper आपके desktop का background होता है। हम इस wallpaper को चेंज भी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से चेंज करेंगे। जी स्टूडेंट्स, आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब हम करने वाले हैं इस background को चेंज। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हम करेंगे राइट क्लिक। जी, और आपके पास एक मेन्यू शो हो रहा है, हो रहा है ना स्टूडेंट्स, व्यू, सॉर्ट बाय और रिफ्रेश। तो स्टूडेंट्स, लास्ट ऑप्शन देखिए, पर्सनलाइज का ऑप्शन आप लोगों को नजर आ रहा होगा। तो स्टूडेंट्स, हम लोगों ने इस ऑप्शन को करना है select. जी, जब हमने इसे select किया तो आप लोग देख सकते हैं कि आपके पास एक नई विंडो शो हो रही है, हो रही है ना जी स्टूडेंट्स। तो यहाँ से हम लोगों ने क्या करना है, हमने अपना background चेंज करना है। अब आप लोग देखिए कि आपको बॉटम में कुछ ऑप्शंस नजर आ रही हैं, जैसे कि desktop background है और विंडो कलर है, साउंड्स है, नजर आ रहा है ना स्टूडेंट्स। आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं जो एरिया हाईलाइटेड हुआ हुआ है स्टूडेंट्स, मैं इस एरिया की बात कर रही हूँ। इन ऑप्शंस में से अब हमने select करना है desktop background. तो चलिए select करते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो जब मैंने इस ऑप्शन को डबल क्लिक किया तो आप लोग देख सकते हैं कि एक नई स्क्रीन आपको शो हो रही है। तो स्टूडेंट्स, वो स्क्रीन आपसे क्या कह रही है देखें जी, यहाँ पर हम लोग कर सकते हैं अपने बैकग्राउंड्स को चेंज। ठीक है, तो आप लोगों को डिफरेंट पिक्चर्स नजर आ रही हैं स्टूडेंट्स, आ रही है ना। इन पिक्चर्स में से आप लोग कोई भी पिक्चर अपने wallpaper के तौर पर select कर सकते हैं और फिर वो क्या हो जाएगा, वो आपके desktop का background अप्लाई हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स चलिए करके देखिए।
जी, मैं पिक्चर select कर रही हूँ स्टूडेंट्स और मैं अब कौन सा बटन क्लिक करने वाली हूँ? पिक्चर select करने के बाद आप लोगों ने क्लिक करना है सेव चेंजेस का बटन, ठीक है? अगर हम इस बटन को क्लिक करेंगे तो क्या होगा स्टूडेंट्स, हमारा desktop का background चेंज हो जाएगा। लेकिन अगर आप लोग चेंज नहीं करना चाहते तो आप लोगों ने कौन सा बटन क्लिक करना है? फिर हम क्लिक करेंगे कैंसिल बटन को। तो क्योंकि हम लोग अपना background चेंज करना चाह रहे हैं तो स्टूडेंट्स हम लोग कौन सा बटन क्लिक करें? हम क्लिक करेंगे सेव चेंजेस का बटन, ठीक है? तो चलिए इसे क्लिक करते हैं। जी स्टूडेंट्स, अब आप लोग देख सकते हैं कि desktop का background चेंज हो चुका है, ठीक है? जो पहले से background था वो अब चेंज होकर नई पिक्चर यहाँ पर आ गई है, जो कि हम लोगों ने wallpaper select किया था अभी कुछ देर पहले, सेम पिक्चर जो कि हमने select की थी, अब वो यहाँ पर आपके desktop के background के तौर पर नजर आ रही है। तो स्टूडेंट्स, इस तरह से आप लोग अपने desktop का background चेंज करते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो अभी तक हम लोगों ने देखा कि आप लोग किस तरह से एक टाइम पर एक से ज़्यादा file को select कर सकते हैं और उसके अलावा हमने देखा कि आप लोग desktop का background कैसे चेंज करते हैं। background क्या होता है स्टूडेंट्स? वो wallpaper होता है जो कि आप लोगों को आपके desktop पर नजर आ रहा होता है। तो स्टूडेंट्स, अब हम देखेंगे कि हम screen saver को किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। screen saver पहले देख लेते हैं कि होता क्या है। स्टूडेंट्स, आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि अगर आप लोग थोड़ी देर तक अपने माउस का कर्सर मूव ना करें और अपने Computer पर कोई भी एक्टिविटी ना करें, ना ही कोई कीबोर्ड का बटन प्रेस करें और ना ही माउस को मूव करें, तो फिर क्या होता है स्टूडेंट्स, आप लोगों के स्क्रीन पर कुछ टाइम के बाद टेक्स्ट या फिर पिक्चर मूव होना शुरू हो जाती है, ठीक है? तो उसको हम क्या कहते हैं, उस मूविंग पिक्चर और टेक्स्ट को हम लोग कहते हैं screen saver, ठीक है स्टूडेंट्स? तो अब हमने देखना है कि हम अपने Computer पर किस तरह से screen saver को अप्लाई करते हैं। तो चलिए देखते हैं। जी स्टूडेंट्स, आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब हम करने वाले हैं screen saver को अप्लाई। तो किस तरह से करेंगे स्टूडेंट्स? desktop पर जाकर आप लोगों ने क्या करना है, राइट क्लिक करना है, ठीक है? जब हमने राइट क्लिक किया, अब ऑप्शंस आ गए हैं आपके पास डिफरेंट टाइप्स के। जिस तरह से हम लोगों ने background अप्लाई किया था उसी तरह से स्टूडेंट्स हम लोग screen saver को भी अप्लाई करेंगे। किस तरह से, कौन सी ऑप्शन में जाएंगे, पर्सनलाइज में जाकर। तो स्टूडेंट्स, जब हम लोगों ने क्लिक किया पर्सनलाइज को तो एक नई विंडो अपीयर हो गई है। बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से हम लोगों ने background चेंज किया था स्टूडेंट्स, उसी तरह से आप लोगों को बॉटम में बिल्कुल राइट साइड पर एक ऑप्शन नजर आ रही होगी स्टूडेंट्स screen saver की, ठीक है? इसको क्लिक कीजिए। जी स्टूडेंट्स, जब हम लोगों ने इसे डबल क्लिक किया तो एक नई विंडो अपीयर हो गई है, ठीक है? इस विंडो में हम लोग क्या करेंगे, अपना screen saver select करेंगे और उसकी टाइमिंग select करेंगे और फिर हम उसे अप्लाई कर देंगे। तो चलिए करके देखते हैं। जी स्टूडेंट्स, आप लोगों को नजर आ रहे हैं कुछ बटन्स। तो स्टूडेंट्स, जो सबसे पहला बटन है screen saver लिखा हुआ है इसके ऊपर और उसके नीचे एक ड्रॉप डाउन बटन है स्टूडेंट्स, ठीक है? उस पर लिखा हुआ है रिबन्स।
जी स्टूडेंट्स, अब यहाँ से हम लोग इस ड्रॉप डाउन को क्लिक करेंगे तो आप लोगों के पास डिफरेंट टाइप्स के screen सेवर्स आ जाएंगे, जिनमें से हम कोई सा भी screen saver select कर सकते हैं और वो फिर अपीयर होना शुरू हो जाएगा हमारी स्क्रीन पर। जी स्टूडेंट्स, चलिए करके देखते हैं। जी, जब हमने इस बटन को क्लिक किया तो आप लोग देख सकते हैं कि आपके पास डिफरेंट टाइप्स के स्क्रीन सेवर्स नजर आ रहे हैं। स्टूडेंट्स, आप लोग इनमें से कोई भी screen saver जो कि आप लोगों को अच्छा लगता है आप लोग उसे अप्लाई कर सकते हैं। मैं अप्लाई कर रही हूँ रिबन्स, ठीक है जी स्टूडेंट्स, जब मैंने इसे select किया, अब आप लोगों को ऊपर एक प्रीव्यू भी नजर आ रहा है। स्टूडेंट्स, मॉनिटर की स्क्रीन नजर आ रही है ना, तो जो भी screen saver आप लोग यहाँ से select करेंगे वो आप लोगों को इस प्रीव्यू में नजर आएगा। तो आप लोग देख सकते हैं कि कौन सा screen saver आप लोगों की स्क्रीन पर किस तरह से नजर आएगा, ठीक है। तो जो भी screen saver आप लोगों को अच्छा लगता है स्टूडेंट्स, हम लोग इस ड्रॉप डाउन में से उसे select कर लेंगे। और हमने कौन सा screen saver select किया है? हमने select किया है रिबन्स को, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग वेट टाइम भी सेट कर सकते हैं। अगर मैं चाहती हूँ कि मैं एक मिनट तक अपने Computer को यूज ना करूं और screen saver शो हो जाए, तो मुझे कितनी टाइम का ड्यूरेशन यहाँ पर देना पड़ेगा? एक मिनट का। तो स्टूडेंट्स, उसी तरह से आप लोग जितना टाइम चाहें आप लोग यहाँ पर दे सकते हैं। तो चलिए करके देखते हैं। अगर हम करते हैं इसे टू मिनट्स, जी स्टूडेंट्स, तो अब आप लोगों ने क्या करना है, अब आपने इस screen saver को अप्लाई करना है। किस तरह से अप्लाई करना है? आप लोगों को बॉटम में तीन बटन्स नजर आ रहे होंगे। ओके का बटन है, कैंसिल का बटन है और कौन सा बटन है, अप्लाई का बटन है। तो स्टूडेंट्स, हमने कौन सा बटन क्लिक करना है? हमने क्लिक करना है अप्लाई बटन को, ठीक है। अप्लाई बटन को क्लिक करने से क्या होगा, आपका screen saver जो भी आप लोगों ने अभी select किया है वो आपकी स्क्रीन पर नजर आने लग जाएगा। और वो कब नजर आएगा? जी, वो तभी नजर आएगा जब तक कि आप लोग उतने टाइम में, जो कि टाइम हम लोगों ने select किया है, क्योंकि हमने दो मिनट select किए हैं, तो अगर मैं स्टूडेंट्स दो मिनट तक अपने Computer पर कोई एक्टिविटी नहीं करती हूँ, ना तो मैं अपने कर्सर को मूव करूंगी और ना ही मैं कीबोर्ड पे कोई की प्रेस करूंगी, तो स्टूडेंट्स दो मिनट के बाद क्या होगा, screen saver आपकी स्क्रीन पर आपको नजर आने लग जाएगा। तो स्टूडेंट्स, आज हम लोगों ने क्या पढ़ा? आज हमने देखा कि हम किस तरह से एक टाइम पर एक से ज्यादा फाइल्स को select कर सकते हैं और हमने देखा कि हम डिफरेंट wallpapers को अपने desktop के background के तौर पे किस तरह से चेंज कर सकते हैं और हमने ये देखा कि हम किस तरह से screen saver को अप्लाई करते हैं अपनी स्क्रीन पर। तो स्टूडेंट्स, आज का लेक्चर इतना ही था। बाकी के फीचर्स हम नेक्स्ट लेक्चर में एक्सप्लोर करेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।